नमस्कार मित्रो स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में जिसका नाम है आचारिय सोलर कमपनी और अभी तक ये चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिये गए लाल बटन को क्लिक करे सब्सक्राइब करे और आने वाले सबी वीडियो का सबसे पहले लाब उटाएं मित्रो आज हम दिखाने वाले है एक डेकोरेटिव एलेडी बल्ब जी हां मित्रो ये सोलर नहीं है ये हमारी नॉर्मल जो बिजली होती है 220 वर्ट AC पावर पर ये चलता है और ये एलेडी बल्ब है मोटर आता है इसके अंदर और ये बिजली से चलता है हमारे घर पे जो होल्डर होता है वो 220 वर्ट AC पावर सप्लाई पर ये लगाना पड़ता है इसके अंदर एक छोटा सा मोटर होता है जब भी आप स्वीच अन करोगे तो ये गोल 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 गुमेगा ऐसे और अंदर की लाइट होती अंदर जो LED लाइट है वो आपको दिखाई देगी अभी मैंने पावर सप्लाई नहीं लगाया है मगर थोड़ी देर पहले चेक करने के लिए लगाया था तो इसका जो कैपेसिटर है वो चार्ज है इसके लिए यहाँ पर लाइट दिखा रहा है अभी मैं आपको खोल के दिखाऊंगा ये इसमें SX स्क्रू होता है अब देखिए इसके अंदर एक छोट आसा मॉटर होता है इसमें तीन LED लाइट दी गई है कलरिंग देखिए एक मैं गोल गुमाऊंगा तो एक लाइट चालू हो रही है क्योंकि अगी इसका कैपसिटर थोड़ा सा चार्ज है इसलिए बाकि हम लोगोंने सप्लाई नहीं लगाए ये कई सारी जगव पे मित्रो काम में आता है ये जैसे भी कोई डेकोरेटीव अगर दिवाली है आपके गर के बाहर ये लगाना हो कि नवरात्री है कि कहाँ पे लगाना हो तो ये गोल-गोल गुमता रहेगा और इसकी लाइट चारो और गोल-गोल-गोल अलग-अलग रंग की रोश्नी इससे मिलती रहेगी और यह हम अब भी आपको चारू करके दिखाएंगे चलिए इसे बन कर देते हैं ऐसे गोल-गोल गुमेगा जब भी मैं पावर सप्लाय में लगाऊंगा तो यह ऐसे गोल-गोल गुमेगा और इसके लाइट चारू और गोल-गोल गुमेगी लाल, फरी और नीली आईए इसे होल्डर में लगाते हैं और देखते हैं यह कैसे काम करता है सबसे पहले इसे हम यहाँ पर रख देंगे यह हमारे पास एक होल्डर है इसे यह यहाँ पर लगा देंगे 220 वल्ट AC पावर सप्लाय पर इसको हम यहाँ पर लगा देंगे देखिए अभी हम चालू करेंगे इसकी रोश्णी आपको आस पास दिखाई दी रही होगी देखिए यहाँ पर चले अभी ऐसे गोल-गोल गुमेगा यह इसमें से हरी निली और लाल कलर की रोश्णी निकलती रहेगी यह दिन का टाइम है इसलिए इसकी रोश्णी जादा दिखाई नहीं दे रही है बागी रात के टाइम में बहुत ही शांदार लाइट देती है ये आपके करके आसपास से गोल-गोल गुमती रहेगी लाइट तो दखिए अभी हम लोगोंने एक लाइट चालू करा था तो इसके अंदर का थोड़ा सा चार्ज रहे गया है ये बैटरी इसके अंदर बिल्कुल नहीं है ये से बैटरी वाला बल्ब आप बिल्कुल मत समझे इसके अंदर थोड़ा सा सर्कुर्ट में कापसीटर होता है उसको जो थोड़ा सा चार्ज रहता है तो ये लाइट चालू रहती है बाकी थोड़ी दर बात बंद हो जाएगी देखिये, बंद हो गई, तो इसे आप अपने गर पे लगा सकते हैं, मंदिर में लगा सकते हैं, अगर कोई तयोहार हो तो आप गर के बाहर लगा सकते हैं, तो अगर ये LED बल्ब आपको पसंद आया हो, तो हमारा वीडियो को लाइक कीजिए, इसको शेर कीजिए, और अगर ऐ ऐसे ही नए नए प्रोड़क के वीडियो आपको देखने हो तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वह आप कैसे करेंगे कि नीचे जो लाल कलर का बटन है जहां पर सब्सक्राइब लिखा हुआ है उस पर आप क्लिप कर दीजिए और बाजुवाला एक बेल आइकन है वह सारी डीटल्स हम लोग डाल देंगे आप वहां से खरीच सकते हैं और अगर इसका बिजनस करना हो तो डिसकाउंट वगरा क्या है वो भी हम लोग यहां पर डाल देंगे आपने अपना कींती समय निकाल कि यह वीडियो देखा उसके लिए आपका बहुत-बहुत आपका दिन शुब रहे जैहिन